नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे channel online and Offline Gyan में। दोस्तों, ITI वाले बच्चों के लिए, अप्रेंटिसशिप वाले बच्चों के लिए एक बहुत अच्छी खबर है, आप इसे खुशखबरी बोल सकते हैं। अगर ऐसा ही रहा तो आगे चल के एक ITI वाले बच्चे का भविष्य जो है एक अच्छी दिशा में जाएगा। इसलिए आप लोगों से रिक्वेस्ट है, अपना व्हाट्सअप निकालो, फेसबुक निकालो, इंस्टाग्राम निकालो और इस इंफॉर्मेशन को जो है बच्चों तक शेयर करो ताकि वह बच्चे भी इसके बारे में अवेयर हो पाए। आगे बढ़ने से पहले मैं एक चीज़ आप लोगों को और बता दूंगा, बड़े-बड़े कोचिंग सेंटर, बड़े-बड़े यूट्यूब चैनल जो इस तरीके की वैकेंसीज की तैयारी करवाते हैं वो इस चीज़ का विरोध करेंगे। क्यों करेंगे अभी मैं आपको आगे चल के बताऊंगा, समझाऊंगा आप लोगों को इसके पीछे कॉन्सेप्ट क्या है। तो भैया मैं कोई आपको न्यूज़पेपर की कटिंग नहीं दिखा रहा, मैं आप लोगों को कोई थर्ड पार्टी की वेबसाइट नहीं दिखा रहा, मैं रेलवे की ऑफिशियल वेबसाइट वेस्टर्न रेलवे की वो आप लोगों को दिखा रहा हूं। और इस पर एक इंपॉर्टेंट नोटिस अपडेट हुआ है, तो यहां पर जो आप लोगों के सामने है मैं रीड कर देता हूं, लेकिन एक रिक्वेस्ट कर रहा हूं अपने दोस्तों को जो है इस इंफॉर्मेशन को ज़रूर शेयर करना ताकि वह बच्चे अवेयर हो पाए। यहाँ पर जो इंपॉर्टेंट नोटिस है ये Indian Railways, government of India, ministry of railways, railway board, request educational qualification for railway jobs in level one. Level one की वैकेंसी यानी ग्रुप डी की वैकेंसी, इसके अलावा और भी हो सकती है, मैं आपको ग्रुप डी का एग्जांपल देके समझा रहा हूं। यहां पर जो इन्होंने नोटिस में लिखा है वो लिखा है the one time exemption granted by Indian Railways in employment notice number zero two slash two thousand eighteen and R R C zero one two thousand nineteen. आप लोगों को पता है इस दो पीरियड में आप लोगों को वैकेंसी दी गई थी जिसमें ग्रुप डी की वैकेंसीज भी थी। Issued by Railway Recruitment Board in February 2018 and March 2019 respectively was only special dispensation for those recruitment drives and same has now been withdrawn. ये साफ साफ बोल रहे हैं कि अब ऐसा नहीं होगा कि आप लोगों की क्वालिफिकेशन जैसे पहले थी वही आप लोगों की क्वालिफिकेशन रहेगी। मैं नीचे आप लोगों को और अच्छे तरीके से समझा देता हूं, लेकिन आगे बढ़ने से पहले एक चीज़ और मैं बता दूं कि मैं सिर्फ ITI वाले बच्चों के लिए, अप्रेंटिसशिप वाले बच्चों के लिए एक मेंबरशिप चला रहा हूं। आप डिस्क्रिप्शन में लिंक देखेंगे, आप उसे ज्वाइन करो, फिर जो फंड हमारे पास इकट्ठा हो रहा है उससे हम डिजिटल बोर्ड लेंगे और आप लोगों की सेवा पूरी की जाएगी। आप चिंता मत करो, Lifetime ITI Membership है, ज़िंदगी भर के लिए आप उसे ज्वाइन कर सकते हैं। बस एक बार आपको पे करना है और किसी को ज़बरदस्ती नहीं है, ठीक है। अब आते हैं मेन पॉइंट पर, उसका लिंक डिस्क्रिप्शन में और पहले कमेंट में। The minimum education qualification for all future recruitments to be notified after 15/6/2019। ये बोल रहे हैं कि 15/6/2019 के बाद जो भी नोटिस आप लोगों को अब दिया जाएगा लेवल वन, जो level one of the pay matrix in technical department, जैसे कि सिविल हो गया, इंजीनियरिंग हो गया, Mechanical हो गया, Electrical हो गया, Signal and Telecom departments हो गया, and catering wing of railway will be tenth pass plus National Apprenticeship Certificate. ये बोल रहे हैं कि आपको अगर जो है यहाँ पर अब चल के लेवल वन की वैकेंसीज में जो है मौका चाहिए तो आपको 10th पास होना है और साथ में आपके पास अप्रेंटिसशिप का सर्टिफिकेट होना चाहिए या फिर आपने ITI किया होना चाहिए। ध्यान से सुनना, या तो आपने अप्रेंटिस की हो या फिर आपने ITI की हो। अब वो कौन सी ट्रेड होगी, देखो फिटर, इलेक्ट्रिशियन, वेल्डर, जो Mechanical की ट्रेड्स है, इंजीनियरिंग कैटेगरी ट्रेड्स है, उनको तो 100% मौका दिया जाएगा। लेकिन जो नॉन इंजीनियरिंग कैटेगरी की ट्रेड्स हैं उनके लिए आप लोग परेशान मत होइए, जब नोटिस आएगा मैं क्लियर कर दूंगा। तो यहाँ पर यानी कि ये समझो कि अप्रेंटिसशिप वाले बच्चे और ITI वाले बच्चे एक बहुत अच्छा मौका है। और ऐसा नहीं है कि आपने ITI कर लिया तो आपको अप्रेंटिस भी करना कंपलसरी है। यहाँ पर लिखा हुआ है इन्होंने OR, English में OR का मतलब होता है या तो ये या तो ये, या तो आपकी अप्रेंटिस कंप्लीट होना चाहिए रेलवे से या फिर आपने किसी भी विभाग से ITI किया होना चाहिए। अब बच्चे बोलेंगे कि सर जी यहाँ तो एनसीवीटी लिखा हुआ है, क्या करें? भैया एनसीवीटी जब आप लोगों को कोई भी अप्रेंटिसशिप का सर्टिफिकेट मिलता है ना तो उसमें एनसीवीटी ही लिखा रहता है, तो एससीवीटी वाले बच्चे परेशान मत हो। यहाँ पर इन्होंने 10th पास प्लस ITI लिखा है ना, इसका मतलब है 10th प्लस ITI आपका एससीवीटी से हो या एनसीवीटी से हो, कोई फर्क नहीं पड़ता उससे। अगर एससीवीटी वाले बच्चे रेलवे नहीं, रेलवे में नहीं जा पाएंगे तो क्या होगा फिर, बहुत सारे बच्चे जो है प्रोटेस्ट में लग जाएंगे। लेकिन एक बहुत अच्छी खबर है, मैं आपको बोलूँगा कि आप लोग जो है इस खबर को अपने दोस्तों तक शेयर करें। और यहाँ पर अंत में लिखा हुआ है all aspiring candidates may please note that above and be prepared accordingly. एक चीज़ और बोलूँगा, अगर आप लोगों की ये क्वालिफिकेशन नहीं है तो फिर आप लोग जो है इसमें अप्लाई नहीं कर पाओगे। हाँ, वो जो अलग वैकेंसीज होती है, जैसे स्वीपर की होती है या फिर सफाई वाले की होती है, धोबी ओबी की होती है, अगर रेलवे में निकलती है उसमें सिंपल क्राइटेरिया 10th पास का होगा। लेकिन इसका अभी कोई अपडेट नहीं है, हमारे पास ITI का है, अप्रेंटिस का है और हम लोग इसी पे फोकस करते हैं ज़्यादा। अब बात मैं करता हूँ उन बंदों की जो इस चीज़ का विरोध करेंगे। मैं बताता हूँ इस चीज़ का विरोध करेंगे, इस चीज़ का बड़े बड़े कोचिंग सेंटर, क्योंकि वो लोग 10th बेस पे तैयारी करवाते हैं और जो ITI की संख्या है वो बहुत ज़्यादा संख्या नहीं है, अप्रेंटिस की संख्या है वो बहुत ज़्यादा संख्या नहीं है, तो इन लोगों का आगे चल के जो है बहुत ज़्यादा लॉस होगा। इस वजह से बड़े-बड़े जो आप लोगों के सामने यूट्यूबर्स हैं या चैनल्स हैं या फिर कोचिंग सेंटर्स हैं वो इसका विरोध कर सकते हैं। अब ये नोटिस पहले ही ऑलरेडी इन्होंने इन्फॉर्म कर दिया था कि इसके बाद जो भी वैकेंसी निकलेगी हम लोग जो है ITI रखेंगे उसमें या फिर अप्रेंटिस रखेंगे। आई थिंक अप्रेंटिस का तो नहीं था, ITI का इन लोगों ने बोला था। लेकिन मेरे अकॉर्डिंग एक बहुत अच्छी खबर है, अगर ऐसा हुआ तो आगे चल के जो है यहाँ पर ITI वाले बच्चों का भविष्य सुधरेगा। और एक जो ITI है, ITI जो अब बच्चे एडमिशन नहीं लेते हैं ITI में, अब एक बूस्ट मिलेगा। और एक चीज़ और बता दूं, यहाँ पर देखो अगर आपने रेलवे से अप्रेंटिस किए, यहाँ पे लिखा हुआ है अगर आपने रेलवे से अप्रेंटिस किए तो आपको ये बेनिफिट मिलेगा अप्रेंटिस वाला, लेकिन ऐसा कंपलसरी नहीं है कि आपका अप्रेंटिस करना जरूरी है। यहाँ पर 10th पास प्लस ITI है तो भी आपका कम चल जाएगा। लेकिन रेलवे से अगर आपने अप्रेंटिस की है तो इससे पहले याद होगा आप लोगों को एक नोटिस आया था, उसमें आप लोगों को फिर यहाँ से जो है ये वाला वो वाला बेनिफिट मिलना शुरू हो जाएगा। उनको जो है यहाँ पर अलग से और ज़्यादा मार्क्स लाने की जरूरत नहीं पड़ेगी, लेकिन इनको थोड़ी सी ज़्यादा मेहनत करनी पड़ेगी क्योंकि vacancy tenth pass plus ITI होगी। कंपटीशन थोड़ा सा कम होगा, रीज़न मैं बता देता हूँ क्योंकि बहुत बड़ी संख्या में आपको पता नहीं होगा। ये ग्रुप डी की वैकेंसी के लिए इंजीनियरिंग लेवल के बच्चे, ग्रेजुएट्स बच्चे, यहाँ तक कि जो अच्छे लेवल पे जो है क्वालिफिकेशन प्राप्त कर चुके हैं वो बच्चे ग्रुप डी में फॉर्म फिल करते थे और जिसकी वजह से कंपटीशन बहुत ज़्यादा बढ़ जाता बढ़ जाता था। लेकिन अब ऐसा नहीं होगा। अब एक जो है सेपरेट कम्युनिटी बनेगी ITI वाले बच्चों की और उनको मौका दिया जाएगा, ठीक है। बाकी आप लोग हमारी कम्युनिटी ज्वाइन करो, लिंक डिस्क्रिप्शन में है, पहले कमेंट में भी लिंक दे दूंगा। और न्यूज़ आपको अच्छी लगी तो लाइक करना, और अगर आपको न्यूज़ अच्छी लगी, नहीं लगी तो भैया डिसलाइक का बटन है बगल में, उस पर डिसलाइक करना। धन्यवाद। और बाकी कोई और न्यूज़ चाहिए तो आप लोग बता दो, इससे रिलेटेड कोई आप लोगों को दिक्कत हो रही है। बाकी मैं इस नोटिस को जो है स्नैपशॉट लेकर रख लेता हूँ क्योंकि कभी भी ऐसा हो सकता है कि इस नोटिस को यहाँ से हटा दिया जाए, लेकिन मैं फिर भी लेकर रखूँगा ताकि आगे चल के परेशानी ना हो। मेरे अकॉर्डिंग बहुत अच्छी खबर है भैया हमारे ITI वाले बच्चों के लिए, अप्रेंटिस वाले बच्चों के लिए। और हाँ, अंत में जाते जाते जो अन्य विभाग से अप्रेंटिस करते हैं वो परेशान मत हो, उनके लिए फिर ये वाला क्राइटेरिया आ जाएगा, ठीक है। फिर आप लोग इसमें फ़ोन नहीं करोगे, आपको हाँ वो वाला बेनिफिट नहीं मिल पाएगा पीईटी वाला कि आपका पीईटी नहीं होगा और वेटेज जो है आप लोगों को अलग से मिलेगी, फिर वो बेनिफिट नहीं मिल पाएगा आपको, फिर इस बेस पे अप्लाई करने का मौका मिलेगा, ठीक है। सो मुझे पता है कि आगे चल के ITI एक बहुत अच्छी चीज़ होने वाली है, तो आप लोग जस्ट तैयारी में रहो, तैयारी में लगे रहो, आप लोगों को ज़रूर सफलता मिलेगी अगर आप मेहनत कर रहे हैं, ठीक है। गधों वालों नहीं, दिमाग वाली। धन्यवाद, ठीक है। I hope कि सारे पॉइंट्स इस नोटिस को लेकर क्लियर। फिर भी कोई समस्या है तो आप जो है हमारी कम्युनिटी ज्वाइन करो, डिस्क्रिप्शन में और कमेंट बॉक्स में लिंक दे रखा है। Thank you, या फिर कमेंट कर दो हमें।